नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है आदित्य, आप देख रहे हैं Advocate Aditya यूट्यूब चैनल। आपकी सलाह प्रोग्राम का ये मैं 18वां पार्ट बना रहा हूं। अगर आपने इसके पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको एक आपकी सलाह नामक प्लेलिस्ट मिलेगा, आप वहां से जाके इन सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा कि कैसे जिन लोगों के ऊपर झूठे मुकदमे हुए थे उन लोगों ने अपना बचाव किया या फिर वो लोग आपको क्या सलाह दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी। तो उन वीडियोज को भी जाके आप प्लेलिस्ट से ज़रूर देखिएगा, इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आज की जो मैं आपको स्टोरी बता रहा हूँ वो हमें एक हस्बैंड ने लिख के भेजी है। इसमें कुछ ऐसा मामला है कि जैसे मान लीजिए आपकी पत्नी के साथ आपका केस चल रहा है 498A का, और भी जो अन्य केस होते हैं वो सारे चल रहे हैं। तीन चार साल केस लड़ने के बाद आपका कोई निष्कर्ष नहीं निकलता है, आप सिर्फ केस ही लड़ते रह जाते हैं। फिर आपके मन में ये ज़रूर आता होगा कि चलो मैं दूसरा शादी तो नहीं कर सकता हूँ बिना जब तक मेरा Divorce हो जाता है तब तक, लेकिन तब तक तो मैं किसी लड़की के साथ Live in relationship में रह सकता हूँ। शादी करना गैरकानूनी है, लेकिन अगर मैं Live in relationship में रहता हूँ तो ये गैरकानूनी नहीं है, इसके लिए किसी प्रकार की मेरे ऊपर कोई कार्यवाही नहीं हो सकती है। तो आपके मन में भी ये चीज़ें ज़रूर आती होंगी। तो ऐसा इस हस्बैंड के भी मन में आता है और वो ये भी काम करता है, उसका Divorce नहीं हुआ होता है, अभी उसका केस चल रहा होता है और ऐसे में वो एक लड़की के साथ Live in relationship में रहना शुरू कर देता है। वो शादी नहीं करता है कानूनी तरीके से, सिर्फ Live in relationship में रहता है। और जब वो रहना शुरू कर देता है तो उसके सामने एक बहुत बड़ी समस्या आ जाती है। तो यदि आपका भी केस चल रहा है और आप ये सोच रहे हैं कि बिना Divorce लिए आप किसी अन्य लड़की के साथ Live in relationship में रहें या फिर आप रह रहे हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से आपको यही जानने को मिलेगा कि यदि आप ऐसा करने की सोच रहे हैं या कर रहे हैं तो ऐसे में आपके सामने क्या समस्या आ सकती है और Live in relationship में रहने का आपको क्या खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्या आपको इससे नुकसान हो सकता है, यही सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए अब जो हस्बैंड ने हमें स्टोरी लिख के भेजी है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं और पूरा मामला बताता हूं। और बिना Divorce लिए यदि आप Live in relationship में रह रहे हैं तो इससे आपको क्या नुकसान होगा वो सारी चीज़ें आपको बताता हूं। मेरा नाम विक्की है और मैं गुजरात का रहने वाला हूँ। मैं एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता हूँ। मैं अपनी स्टोरी के माध्यम से आप लोगों को कुछ सीख देना चाहता हूँ और सावधान करना चाहता हूँ कि मैं बिना Divorce लिए एक लड़की के साथ Live in relationship में रहा। मेरी पहली पत्नी तो कुछ नहीं कर पाई, लेकिन मेरे सामने Live in relationship में रहने से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ गई और मैं परेशानी में पड़ गया। मेरी स्टोरी से आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और यह भी जानने को मिलेगा कि यदि आप बिना Divorce लिए किसी लड़की के साथ Live in relationship में रहते हैं तो आपके सामने क्या समस्या आ सकती है, आप कैसी परेशानी में पड़ सकते हैं, इससे आपको क्या-क्या दिक्कत हो सकती है।
मेरी शादी 2014 में हुई थी। शादी के बाद मेरी पत्नी ने दो साल के बाद मुझ पे 498A का केस लगा दिया और यह केस जब मैं तीन साल लड़ लिया, लेकिन इसका कोई निष्कर्ष नहीं निकला तो मैंने भी सोच लिया कि चुपचाप अब शादी कर लूँगा। और मेरे ही ऑफिस में काम करने वाली एक लड़की को मैं पसंद करता था और वो भी मुझे पसंद करती थी, तो हम लोगों ने शादी करने का प्लान बना लिया। मैं भी थोड़ा कानून जान चुका था और यह पता था मुझे कि अगर मैं बिना Divorce के ही दूसरा विवाह कर लेता हूँ तो मेरी पत्नी मेरे ऊपर भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ चौरानवे का केस कर देगी। लेकिन यदि मैं सिर्फ Live in relationship में रहता हूँ और मेरी पत्नी को यह बात पता भी चल जाती है तो वो कुछ नहीं कर पाएगी। तो मैंने भी Live in relationship में उस लड़की के साथ रहने का सोचा और जहां मैं काम करता था वहीं पे एक छोटे से मंदिर में शादी कर लिया। ना किसी प्रकार की किसी ने फ़ोटो खींचा, ना किसी प्रकार की किसी ने वीडियो बनाया, ना किसी प्रकार का कोई पेपर मिला। यानी मैंने अपने पीछे किसी प्रकार का कोई एविडेंस नहीं छोड़ा जिससे कि ये प्रूफ की जा सके कि शादी हुई है। मैं जहां काम करता था वहीं उस लड़की के साथ Live in relationship में रहने लगा। केस भी मेरा चल रहा था। मैं अब काफ़ी ज़्यादा खुश था कि चलो केस भी चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम मेरी सेकंड मैरिज तो हो गई है। केस से तो मैं आज नहीं तो कल तो बरी हो ही जाऊंगा, लेकिन जो ये मेरा समय बर्बाद होता वो अब उतना नहीं खल रहा था, क्योंकि अब मेरी सेकंड मैरिज हो गई थी और मैं अपने जीवन में खुशहाल था। फिर तीन माह तक मैं और वो लड़की एक साथ रहे और फिर हम दोनों की लड़ाई झगड़ा होने लगा। उस लड़की का व्यवहार भी बदल गया और वो लड़की बार बार मुझसे कहती कि चलो हम अपना शादी रजिस्टर्ड कराते हैं। शायद उसे किसी ने चढ़ा दिया था कि यदि मैं उससे शादी नहीं करूंगा और ऐसे ही उसके साथ रहूंगा तो आज नहीं तो कल मैं उसे छोड़ के भाग जाऊंगा या फिर मेरी प्रॉपर्टी में उसका किसी प्रकार का कोई अधिकार नहीं होगा। इन्हीं सब बातों को लेके उसे किसी ने चढ़ा दिया था और वो लड़की चाह रही थी कि मैं शादी को रजिस्टर्ड करा दूं। मैं उसे बार बार समझाता कि यदि मैं शादी को रजिस्टर्ड करा दूंगा तो मैं फंस जाऊंगा, लेकिन वो लड़की नहीं मान रही थी और बार बार इसी को लेके हम में झगड़ा होने लगा। यदि मैं उससे कुछ कह देता था तो वो भी मुझसे लड़ाई करने लगती थी और काफ़ी ज़्यादा मेरे सामने अब दिक्कत आने लगी थी। कुछ दिन बाद वह लड़की मुझे धमकी देने लगी कि मैं तुम्हारी फर्स्ट वाइफ को जाके बता दूंगी कि तुमने मुझसे शादी कर लिया है। एक दिन मैंने गुस्से में भी बोल दिया कि जाओ जो करना है कर लो, मैं नहीं डरता हूँ। और फिर हमारा काफ़ी ज़्यादा लड़ाई हुआ।
और वो लड़की जाके थाने में मेरे ऊपर शिकायत कर दी कि मैं पहले से ही शादीशुदा था और यह बात छुपा के कि मैं पहले से ही शादीशुदा हूँ, उसका फ़ायदा उठा रहा था, उससे शारीरिक संबंध बना रहा था। जब आज मैंने साफ बोल दिया कि चलो शादी करते हैं, अब मैं तुम्हारे साथ ऐसे नहीं रह सकती हूँ, तो उसने शादी से इनकार कर दिया और मुझे मारपीट के भगा दिया। मैंने शादी को छुपा के और उससे वादा करके उसका फ़ायदा उठाया है। फिर पुलिस ने मुझे कॉल किया और थाने पे बुलाया और पुलिस ने मुझे फ़ोन पे ही बताया कि एक लड़की ने ऐसी ऐसी मेरी शिकायत की है, लेकिन मैं थाने पे नहीं गया और बोल दिया कि मैं दो दिन के बाद आऊँगा। फिर उसी दिन पुलिस ने मुझ पे आईपीसी की धारा 376 में रेप का चार्ज लगा के एफआईआर कर दिया और रात करीब 11 बजे आके मुझे रूम पर से अरेस्ट कर लिया, इस आरोप में कि मैं पहले से ही शादीशुदा था और शादी का वादा करके एक लड़की का फ़ायदा उठाया है। मैं कहता ही रह गया अपनी बात, लेकिन वहाँ पे मेरी कोई नहीं सुन रहा था। सब यही कहते थे कि जब तुम शादीशुदा थे तो लिव इन में क्यों रह रहे थे, तुमने धोखाधड़ी की है और लड़की का फ़ायदा उठाया है, अब जो लड़की कहेगी वही सुनी जाएगी। मेरी किसी प्रकार की कोई बात नहीं सुनी गई और तीन माह मैं जेल में रहने के बाद High court से मेरा बेल हुआ और फिर उस लड़की को मैंने पाँच लाख रुपया दिया, तब उसने मुझसे समझौता किया और उस रेप केस से मैं बाहर आ सका और अभी भी मैं जहां था वहीं पे आ गया हूं। फिर मेरा अभी भी 498A का केस वैसे ही चल रहा है और मैं वैसे ही परेशान हूं, लेकिन ये Live in relationship में रहने की वजह से मैं बीच में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में आ गया था और मेरे ऊपर रेप तक का चार्ज लग गया था। काफ़ी बड़ी दिक्कत मेरे सामने आ गई थी। अभी भी मेरा 498A का केस चल ही रहा है, देखते हैं आगे क्या होता है और उसमें क्या होता है। वैसे तो मैं बेगुनाह हूँ और किसी प्रकार का ऐसा कोई क्राइम नहीं किया हूँ, तो मैं बच तो जाऊँगा, लेकिन मेरा समय बर्बाद हो रहा है, यही मुझे खल रहा है। और बीच में जो ये मैंने गलती कर दी थी, नासमझी कर दी थी, उसका काफ़ी बड़ा मुझे खामियाजा भुगतना पड़ा। मेरी आप लोगों से यही सलाह है कि यदि आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है, आप लोगों का भी केस चल रहा है और आप चाहते हैं कि आपका सेकेंड मैरिज हो जाए, लेकिन अभी भी आपका Divorce नहीं हुआ है, तो ऐसे में आप सोच रहे हैं कि किसी छोटे मंदिर से या फिर ऐसे ही Live in relationship में रह लेंगे, तो पहले आपको सोचना समझना चाहिए कि आपको ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जिस लड़की के साथ आप रहने जा रहे हैं, क्या वो आपके साथ रह लेगी या नहीं रह लेगी, ये सारी चीज़ें आपको पहले सोच समझ के ऐसा कदम उठाना है। अन्यथा यदि दूसरी वाली लड़की भी ऐसी हुई तो तो फिर वो आपके ऊपर 498A ना लगा के आपके ऊपर सीधा रेप का चार्ज लगाएगी और इसमें आप जेल तक जा सकते हैं। काफ़ी बड़ी समस्या आपके सामने आ जाएगी। तो यदि आपका अभी Divorce नहीं हुआ है और आप Live in relationship में रहने की सोच रहे हैं, तो पहले सोच समझ लीजिए कि क्या आपको ऐसा करना है या नहीं करना है, क्या ये उचित होगा या नहीं होगा।
जैसी परिस्थितियां होंगी वैसा आप करिएगा, लेकिन पहले सोच समझ के विचार परामर्श करके ही ऐसा कदम आप उठाइएगा, अन्यथा काफ़ी आप दिक्कत में पड़ सकते हैं और आपके ऊपर रेप का चार्ज तक लग सकता है। मेरी आप लोगों से यही सलाह है कि जो भी करिएगा सोच समझ के करिएगा। तो हस्बैंड ने हमें यही सीख दी कि यदि आपका केस चल रहा है, अभी आपका Divorce नहीं हुआ है और ऐसे में आप सोच रहे हैं कि किसी अन्य लड़की के साथ Live in relationship में रहे, सेकेंड मैरिज तो आप कर नहीं सकते हैं, यदि कर लेते हैं तो ऐसे में आपकी जो पहली पत्नी है वो तो आपके ऊपर भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ चौरानवे लगवा देगी। तो ऐसे में आप Live in relationship में रह सकते हैं, ये अपराध नहीं होगा। लेकिन यदि आप ऐसा भी सोच रहे हैं कि आप Live in relationship में रहें तो पहले आप सोच समझ लीजिएगा, परिस्थितियों को जांच लीजिएगा कि क्या ये रहना उचित होगा या नहीं होगा। यदि आप गलत कदम उठा लेते हैं और मान लीजिए किसी लड़की के साथ Live in relationship में रहने लगते हैं बिना Divorce के ही, तो ऐसे में जो सेकंड आपकी वाइफ होगी, यानी जिस लड़की के साथ आप रह रहे हैं, उससे अगर भविष्य में आपका रिश्ता बिगड़ जाता है तो चूंकि आपका अभी शादी नहीं हुआ है, आप सिर्फ Live in relationship में रह रहे हैं, आप पहले से शादीशुदा हैं, तो ऐसे में जो सेकंड आपकी वाइफ होगी जो आपके साथ Live in relationship में रह रही है वो आपके ऊपर रेप तक का चार्ज लगा सकती है और इसमें आपकी गिरफ्तारी भी हो सकती है। तो सारी चीज़ों को सोच समझ के परामर्श लेके जैसी स्थितियां होंगी उसके अनुसार आप काम करिएगा। और ये चीज़ तो आप ज़रूर सोच लीजिएगा कि जिस लड़की के साथ आप Live in relationship में रहने जा रही हैं, क्या वो रिश्ता निभा सकती है या नहीं निभा सकती है। ये सारी चीज़ें सोच समझ के और जांच लेने के बाद ही आप अपना कदम उठाइएगा। और मेरा आपको यही सलाह है कि जब तक आपका Divorce नहीं हो जाता है तब तक आप दूसरा मैरिज करने की ना सोचिएगा, अन्यथा आप खतरे में पड़ सकते हैं। ऐसे तो सिर्फ आप 498A का केस लड़ रहे हैं, लेकिन वैसे आपको 498A केस भी लड़ना पड़ेगा और साथ में 376 भी केस लड़ना पड़ेगा। समस्या आपके सामने बड़ी खड़ी हो जाएगी। तो सारी चीज़ें सोच समझ के उसके बाद ही अपना कदम उठाइएगा। यदि आपको ये स्टोरी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। यदि आप मुझसे फ़ोन पे बात करके कोई कानूनी सलाह लेना चाहते हैं तो इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहाँ पे बताया गया है कि आप किस प्रकार से मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ अगले दिन, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।